अस्कार दोस्टो city में आपका स्वागत है तो परमाडू किसे कहते हैं तो किसी तत्व का वह सुस्तम कड़ जो सुतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता है तधा ओर सायनी कभिक्रिया में भाग लेता है उसे परमाडू कहते हैं परमाडू में भी तीन मूल कड़ होते हैं, जो एक इलेक्टरान, प्रोटान और न्यूटरान होते हैं, इलेक्टरान, प्रोटान और न्यूटरान